नमश्कार श्वागत है आप सभी को आप देख रहे हैं गेटेटी फोल्टो सबन लाइप चीमी मैं आपके साथ पतीक शावगा तो चलिए रूप करते हैं इस वक्त की कोछ एनाल खाबरों की वोड़ी पंजाब के मुख्य मंतरी चरण जीर सिंग चन्नी के हेली कौप्टर को शो मुआरियानी आजचन्डी रटी राजेंद पार्क से उडाम भणनी के उनुमित नहीं दी गई क्योंकि परधान मंतरी नेरेंद मोदी के काफली के कारण नो फलाई जोन गोशिक किया गया था अंग्रिश नेता राहूल गाधी की चुनावी रैली में सामिन होने के लिए सीएम चन्नी को पंजाब के लिए खोसियार पूर जाना था जिसके चलते चन्नी होसियार पूर में राहूल गाधी की रैली ने नहीं पहुच पाए अब इस मामले में कांगरिजनेता सुनिल जाकर में पीम मोधी और बीजेती पंतिखा हमला बोला है जी आपको बताते चले दरसल आज होसियारपुर में राहुल गाने की रैली थी जिसमें सामिन होने के लिए मुख्यमंत्री चरणजी सिंग्चन्णी को चन्डे घर से होसियारपुर रेली के लिए निकलना था लेकिन प्रशासन में जालंधर में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के कारकरम का हवाला दिकर सीम चन्नी के हेलिकॉप्टर को होसियारपूर में लेंड करने की इजाज़त नहीं दी बताया जाराई कि प्रभान मंत्री की सुरच्छा की कारल पंचाब में लोफ लाइन जूंग होजित किया गया है वहीं इससे पहले राहुल गाने की चापर को उतरनी की इजाज़त दी गई थी इस मामले में कांग्रेस के सीनियर नेता सुनिल जाखर ने कहा कि सीम को यहां होसियारपूर में आना था लेकिन यह सर्म नाख है कि इस सरकार ने चरणजी सिंग चन्नी को होस्यारपुर आने की अनुमत रद कर दे नहीं आपको बताते चले अगर चुनाव आयोड में इसका संग्यान नहीं लिया तो मैं समझ जाओंगा कि यह चुनाव श्वांग और दिखावा भर है उन जाखण ने कहा कि कुछ दिन पहले जब पीम मोदी फिरोजपुर नहीं जा पाए तब कहा गया था कि उनकी जिन्दगी को खत्रा था लेकिन आज चन्नी को होस्यारपुराने से रोका गया मोदी को इस पर कुछ रोजनी डालनी चाहिए वही राहुल गांधी की होस्यारपुर रैली में पंजाब कांगरिस चीफ नवजोट सिंग सिधू शमेद कई नेता मौजूद है राहुल ने कहा कि चरट जित चरनी गरीब घर के बेटे हैं वह गरीबी को समझते हैं वह पंजाब में अरबपतियों की सरकार नहीं चलाएंगे पंजाब में किशानों गरीबों मजदूरों और इसमाल मेडियम इंडेस्ट्री की सरकार चलाएंगे वही नोटबंदी के बास से देश की बुरी हालत सुरू हुई है देश में बीरुजगारी फैल गई थी इंडेस्ट्रियां तबाह हो गई जी एस्टीवी जलत धन से लागू कर दिया गया वही आपको पता दे कि पंजाब की 117 बिधान सभार सीटों के लिए 20 फरोरी को मद्दान होगा और 10 मार्च को मदगर ना होगी